बागरपूर सुल्तान गंच रेलवे स्टेशन में घंटो दानापूर इंटरसीट एक्सप्रेशन रुकने पर रेली आत्रियों को हो रही है परेशानी महीतानापूर साहिब गंच इड़सुट एक्सप्रेस में सफर कर रहे है यात्रियों ने बताए कि सुबार लगभग 10 बच कर 37 मिनट से सुल्तान गंच इस्टेशन पर रेल को रोका गया है तीन घंटा लगभग बीत चुके इस्टेशन में कोई व्यवस्था रेलियात्रों के लिए नहीं की गई है साथी इस्टेशन में बिजल नहीं होने से ऐसी बंद परा है उमस भरी से काफी प्रेशानी हो रही है और समय पर भगलपूर वो साहिब गंच इस्टेशन में ड्रें नहीं पहुछने पर काफी नुकसान हो गया है वह इस सुल्तान के च्ट्रेशन मास्टर दीपक कुमार ने पता है कि भागरपुर एस्ट्रेशन में छात्रो दोरा उग्रपर दर्श्वर्ट के करन दानापुर साहिब गंज्र तीन दो तीन च्छोर डाउन इंटरसेट एक्सप्रेस को रुका गया है रेली आत्रियों की सुरक्षा को लेकर इस्ट्रेशन प्रेस्टर में चप्पी चप्पी पर प्रेस्वर गोल लगाए गया है रेली आत्रियों को कोई प्रेसारी ना हो इसके लिए पानी की विववस्था जोगा जोगा की गई है इस टेशन में बिजली नहीं की सवर पर कहा कि बिजली पांच घंटों से बादित है इसलिए एसी इवम पंखा नहीं चल पा रहा है मस्मरीगर में यार्तियों को कपी प्रेशानी हो रही है बिजली आने पर इवम भागरपुर में चातरों का उगरांदूरन की बाद सोस में रूट चलू हो जाएगा और कहा कि नातनगर में गरीब रथ ट्रेन को रुखा गया है कल्यान पुरे स्टेशन में डी एम यू को रुखा गया है रेल यातर का रेल लोगों को ट्रेन चोड़ कर बस सियाव तरा एवन टेपों यातर से अपने अपने काम पर जाते देखे ग मजूद थे संबाद दाता विस्तिक अनंद की रिपोर्ट पिन्प नियोच भागलपूर अठ नो बज़े के बाद लाइन नहीं है क्या कठनाई हो रही है बहुत काफी भिसम गर्मी है अगर्मी के कारण लोग त्राहिमाम में है उपर से विजली भी नहीं है भड़ों काफ लिखत्राहिमाम में है यात्री को भारी को भोर कठिनाई से गुजरना पर रागा है यह सी का जो वह लाइन नहीं नहीं है पंकान नहीं है कहीं कुछ नहीं है अस्वाने से पाद भिद्यार्थी भागलपूर में जांग किये हो जिसके कारण की इंटर्शिटी 32 डौन इंट आगे जैसे ही विद्यार्थी का जाम तूटेगा गारी को पनिचाविद किया जाए जाए इंटर सिटी बद्ति शटिरों पतना साहेवन इंटर सिटी कितना देन से आप यहां पे खड़ेगी है जो घंटा से रुका हुआ है जो घंटा से जाना एक कहल गां है जी जएगा आगल पूर जाना रहता दोटोज विजागी काथी परिष्वनी उल रही है आपे परिशह नहीं हो रहे हैं तो ब्वस्था वी तक कोछ सुचना नहीं मिला आप लोगों को सुचना भी नहीं कर रहा है कि पुलेगी कि नहीं पु झाल